सबसे पहले हमारे तमाम व्यूअर्स को दिवाली की ढेरों शुभकामनाएं और उम्मीद करते हैं कि साल आपका बड़ा बेहतरीन गुजरे। और शुरू करते हैं। और आज तो भाई बिग बॉस हमने देखा weekend ka vaar, और सलमान खान ने भी वैलिडिटी दे दी कि मुनव्वर से अच्छा बेहतरीन दोस्त कोई नहीं हो सकता। वो दोस्त जिसके साथ आप बैठोगे तो आपको अच्छी एडवाइस मिलेगी, ना कि बाबू भैया टाइप जो कि इधर से उधर करते हैं।
भाई मैं तो कहता हूँ सीज़न सेवनटीन को यहीं पे एंड कर दें, ठीक है, और मुनव्वर को दे दें ट्रॉफी।
अच्छा, अरे दे दे भाई।
मतलब आप अगर देखो तो कोई भी ऐसा बंदा नहीं था जिसकी एज सच तारीफ़ होती हो कि यार नहीं आप सही कर रहे हो, ठीक है।
हम्म
वो वाहिद बंदा है जिसके हम तो फ़ैन है ही, हम तो तारीफ़ कर ही रहे हैं, जनता आवाम जो है वो अलग तारीफ़ कर रही है, सलमान भाई भी तारीफ़ कर रहे हैं, बिग बॉस भी तारीफ़ कर रहे हैं, उसको फेवरेट बनाया हुआ है, कन्फेशन रूम में वो आता है, तो या तो बहुत ज़्यादा बायसनेस है या बहुत ज़्यादा जो है ना वो फेवरेट है सबका।
हम्म हाँ यार बायसनेस तो यार नहीं कह सकते, क्योंकि एक होता है ना कि आप एक नेगेटिव एडवाइस या एक नेगेटिव ओपिनियन रखते हो एक बंदे के खिलाफ और फिर बिग बॉस उसके साथ दे रहा हो अगर, तो आप कहते हो क्या बिग बॉस बड़े बायस है, देखो तो यार किसके साथ दे रहे हो, क्या कर रहा है शो के अंदर। एक ऐसा बंदा जो कि एक्चुअल में जेन्युइन है, शो में चार चांद लगा रहा है, और बिग बॉस क्या मतलब हम भी फिर तो बायस्ड ही हैं, हम हमें भी वही पसंद है, हम भी उसको देखना चाहते हैं।
बात तो ये ना कि बायस एक बंदा हो सकता है, दो बंदे हो सकते हैं, तीन बंदे हो सकते हैं, चार बंदे हो सकते हैं, पांच बंदे हो सकते हैं, छः बंदे हो सकते हैं, सात बंदे हो सकते हैं, आठ बंदे हो सकते हैं, नौ हो सकते हैं, लेकिन इतने सारे नहीं हो सकते, ये बात तो है।
हम्म हम्म हाँ करोड़ों नहीं हो सकता है। हम्म
तो जितने आप देख लें हमारी वीडियो पे भी कमेंट्स आ रहे होते हैं तो वो मेजोरिटी जो है वो मुनव्वर के फेवर में है।
हम्म
कोई हम पोल लगाते हैं तो उसमें मुनव्वर के फेवर में चीज़ आ रही होती है, तो ऑब्वियसली इतने सारे लोग तो बायस नहीं थे। ट्विटर पे आप ट्रेंड्स देख लें तो उसके ट्रेंड्स जो हैशटैग्स चल रहे होते हैं वो सबसे ज़्यादा उसके चल रहे होते हैं।
हम्म
कहीं पे भी आप वोटिंग हो रही हो उस पर सबसे ज़्यादा वोट जो है वो मुनव्वर के हर चीज़ से आ रहे होते हैं, तो ऑब्वियसली
बिल्कुल। हम्म तो दिल तो जीत ही लिया है, और वो गेम जीते कि नहीं जीते लेकिन दिल तो उन्होंने पहले ही जीत लिया है। और इतने कम अरसे में, यानी आपके कितने कम हफ्ते हुए हैं और उसमें इतना फेवरेट एक बंदा बन जाए सबका, तो वो बड़ी खुद में ही अचीवमेंट है।
हम्म।
और
बात वही है ना कि देखो सलमान भाई भी जो बोलते हैं वही बोलते हैं कि जैसे मनारा को समझा रहे होते हैं, कहते हैं एक बंदा आपको समझाता है, ठीक है, फिर आप दूसरे के पास जाती है वो आपको अलग बातें बोलता है जिसकी वजह से आपका पहले के ऊपर से वो हट जाता है, तो उसको भी क्लैरिटी मिली कि भाई नहीं अच्छा ये चीज़ है।
हम्म हाँ। हम्म
उसके बाद हम देखते हैं कि मनारा उसको जाके हक भी कर रही होती है और थैंक यू बोल रही होती है, उसको समझ आता है कि नहीं यार बस बावली है, समझ आया कल को कोई फिर कुछ बोलेगा वो फिर फिसल जाएगी।
मुनव्वर को सही कह रहे हैं। नहीं देखते हैं कि हाँ कितनी बावली है कि अभी जो उसको समझाया गया है वो कितना समझ में आता है और कितनी देर तक रहता है।
हाँ। हम्म।
ऐसा ना हो कि फिर उसका नर्वस ब्रेक डाउन हो और फिर बाबू भाई के पास जाके बैठ जाए वो, और बाबू भाई पप्पू बने बैठ रहे हो।
सलमान भाई भी बोलते हैं कि यार कब तक एक दूसरे को तुम समझाते पे, कब तक किस किस को समझाओगे, आप अपने गेम पे फोकस करो, अपना करो, जो जैसा है छोड़ दो भाई।
हम्म हम्म
तो ये उसको ये बताया कि भाई अब बहुत हो गया, तुमने बहुत अच्छे बन गए, बहुत चीज़ कर ली, अब बस अपना खेलो, छोड़ दो, ये समझने वाले लोग नहीं है, इनका ऐसा ही है, एक पल में पलटी खा जाएंगे, ते वाला चक्कर।
हाँ हाँ। मुनव्वर ने भी मनारा को ये समझाया कि मैं जब आपको समझाता था उसके बाद आप किसी और के पास जाके बैठती थी, मैं चार पाँच घंटे बाद जब वापस आता था आप उसी पोजीशन पे होती थी, वही डिप्रेस्ड। तो यानी उन लोगों के साथ बैठ के आपको कोई फ़ायदा हुआ नहीं हुआ, कोई तब्दीली आई नहीं आई, तो फ़ायदा नहीं है ना।
हाँ बिल्कुल वही कह रहे कि यार अगर वो आपकी वही सेम कंडीशन है तो फ़ायदा क्या हो रहा है बैठने का यार।
हाँ हाँ। और उस पर फिर जो बाबू भाई की जो सलमान भाई ने ली है, सही मानों में ली है उसकी।
यार मैं कहूँगा पता नहीं मुझे फील होता है यार वो बेइज्जती होती है वो लिटरली जो है ना वो गंदी वाली बेइज्जती होती है जिस तरीके से वो पूरा उनको एक्सपोज कर देते हैं आज और सारी चीज़ें उनकी एक्सपोज हो गई सबको पता चल गया भाई ये क्या कलर है।
हम्म हम्म। बहुत ज़्यादा। हम्म। और फिर डांस भी करवाया। <laughs>
डांस पे अलग होता है और फिर वो भी यार जो आपको कहता है कि आपको तो बाइक का स्टैंड लगाना नहीं आता आपकी जो भी ब्रोसेना है ये आपका लीडर है वो कहते ही कहती है ब्रोसेना को कहते हैं कि ब्रोसेना देख लो तुम्हारा लीडर कैसा है यार तो मतलब बाबू
हाँ वो क्या सोची होगी? हाँ। लानत हो गई यार मतलब सामने भरे टेलीविज़न में करोड़ों लोगों के सामने लानत दे दी आपको।
और पता है ये जो भी हो रहा है ठीक है वो उनकी हरकतों की वजह से ही हो रहा है।
हाँ हाँ।
अगर वो वो हरकतें ना करें वो जो कहते हैं ना कि चुगली खोर मिल गया है घर को तो चुगली ना करें और वो हरकतें ना करें तो ऑब्वियसली फजूल में तो किसी की बेइज्जती नहीं होगी।
हम्म। उस पर भी वो मानने को तैयार नहीं था, वो कन्फ्रंट कर रहा था कि नहीं नहीं मैं तो चुगली नहीं कर रहा हूँ, आप मनारा से पूछ लें, आप इससे पूछ लें।
कभी नहीं मानेगा।
सलमान भाई ने वर्ड टू वर्ड बताना शुरू किया कि जब मुनव्वर के पास गया उसने ये बोला, तुमने क्या बोला कि हाँ तुम टारगेट हो रही हो, मतलब और चाबी भरना।
हम्म। ये बात है बिल्कुल।
फिर वाली बात बताई कि कुत्ते का पिल्ला वाले सलमान भाई ने काफ़ी ऐसे इंजॉय किया इस चीज़ को कि मुनव्वर ने अपने दिमाग से कितनी आसानी से चंद सेकंड में निकाल लिया कि चोर कौन है।
हम्म। बिल्कुल। चोर पकड़ने का तरीका उसने बता दिया भाई कैसे पकड़ना है।
हाँ हार्मलेस, लेकिन उसको हार्मफुल किसने बनाया? वो गया अनुराग और जाके अरुण कहता है अबे गाली दे दी, कुत्ता बोला तुझे,
अनुराग ने। हाँ वो देखते हैं ना वो हम हमें याद है वो क्लिप उसमें ही होता था वो उसको जैसे ही मुनव्वर जाता था तो अरुण को कहते हैं भाई ये तो तुझे गाली दे के चले गए इज्जत पे बात आ गई है ये तो तू भाई जा तू इज्जत पे बात आ गई अब तो।
इज्जत पे आ गई तेरी।
और फिर उसको चाबी भरी और फिर वो जाता है।
हाँ एक्सप्लेनेशन क्या थी फिर? मसाला भी तो लगाना था, ये क्या मसाला, उसके बाद कोई रीज़न ही नहीं था।
क्या बोलेगा और वो क्या बोलेगा? मैं पागल था मैं जानबूझ के कर रहा था मैं किसका हुआ हूँ मैं चुगली खोर हूँ ये तो नहीं बोलेगा ना।
हाँ। हम्म हाँ।
जो है वो है जो इंटरनेशनल डांसर क्या कर रहे हो यार तुम?
अरे भाई वो भी तो सलमान खान ने साउंड इफेक्ट्स के तरह ली ना कि हम्म, हम्म, ठश, यार कोई लम्हा नहीं छोड़ा, कोई मोमेंट। और कतरीना भी पूछ रही है कि isn't he the international dancer, Salman Khan वहाँ भी हंस पड़ा कि भाई कौन सा इंटरनेशनल यार।
सभी हंस पड़ते हैं भाई। यही है भाई इनका इंटरनेशनल डांस। तो अनुराग भाई के लिए जो है ना पाँच सेकंड की साइलेंस बस।
बाबू भैया। साइलेंस काफ़ी अच्छी लग रही थी मुझे अभी।
बहुत अच्छी लगी तो, तो उनकी ज़िंदगी में अब सन्नाटा आना चाहिए।
आगे बढ़ते हैं और एक बड़ा ही अहम मुद्दा जो हमें भी खटकता था कहीं ना कहीं, और हम यही सोचते थे कि यार ये क्यों ऐसा कर रही है ऐश्वर्या और नील। ऐश्वर्या का जो तरीका है अपने पति के साथ वो हमें बहुत अजीब लग रहा था, और इवन नील का भी जो रिस्पांस होता था कि वो सहता था, वो हमें अजीब लगता था। और आज पता चला कि सिर्फ हमें ही नहीं पूरी जनता को ये बहुत अजीब लग रहा है, और बिग बॉस की तरफ से भी ये जो है एक चीज़ आई कि इसको हम आगे बढ़ाएं और इससे बात करें, क्योंकि इस, उन्होंने सही कहा कि उंगली उठेगी बिग बॉस पे कि भाई ये दिखाया जा रहा है, ये आप लर्न करवा रहे हो लोगों को, कपल्स को, कि भाई आपने इस तरह से रहना है।
हम्म। हम्म। और वो यही कहना है कि बहुत सारी चीज़ें तो हम दिखा नहीं रहे आधी चीज़ें तो हम दिखा नहीं रहे कलर्स का नाम बदनाम नहीं करना अपने शो का नाम बदनाम नहीं करना तो आधी चीज़ें तो दिखा ही नहीं रहे।
हाँ। हम्म हम्म।
जितना हमने क्लिप्स देखे हैं वो जिस तरीके से उनका पूरा हम ये कहते हैं क्या लड़ाई है क्या झगड़ा है मतलब एकदम से आपस में ही चीख रहे हैं एक दूसरे पे चीख रहे हैं और दूसरे के साथ ये ये ये
हम्म। हम्म।
देखा जाए तो ऐश्वर्या बहुत बुरी तरीके से ट्रीट कर रही होती है नील को, लेकिन आज जब सलमान खान इसको रेस कर रहे थे तब भी नील का बड़प्पन या प्यार देखें, उसका हाथ उसने पकड़ लिया था, उसे पता था कि ऐश्वर्या पे फायरिंग हो रही है, तो उसको कंसोल कर रहा था, तो संभाल रहा था। तो ये बड़ा अच्छे देखने को अच्छा लगा, लेकिन बात नील की ही हो रही थी, उसके भले के लिए हो रही थी, और उसको मेरे ख्याल से कन्फ्रंट करना चाहिए, क्योंकि एट द एंड अभी जब एंड हुआ था, बीच में ब्रेक आया था, तब भी वो अ, उस पर ही हाँ।
हम्म। ऐश्वर्या तो उसी पे ब्लेम कर रही है, कह रही है तुम घर में ऐसे नहीं हो, तुम करते हो, यहाँ पे तुम फेक हो रहे हो, कैमरे की वजह से कॉन्शियस हो रहे हो, तो मुझ पे सारी बात आ रही है, मैं बुरी लग रही हूँ।
हाँ। मैं विलन बन रही हूँ और मैं, मैं अच्छा वो ये बताना चाहिए कि तुम फेक हो कैमरे के सामने, तुम ऐसे ही नहीं जैसे हो, और मैं रियल हूँ जैसी हूँ वैसी हूँ, मैं तो चीखते चिल्लाती हूँ, तुम भी घर पर चीखते चिल्लाते हो, लेकिन क्योंकि यहाँ पर कैमरे हैं तो बुरी मैं लग रही हूँ, तो यहाँ इसका फिर अलग मसला।
यहाँ पे कैमरे हैं। नील भाई ऐसा क्यों कर रहे हैं आप, ऐसा क्यों कर रहे हैं, जवाब दें आप, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, क्या बोल सकते।
हाँ। उस पर भी फिर वो रो पड़ी, उनका भी ब्रेक डाउन हुआ कि मैं अब सही से बात करूँगी, फिर डांस भी किया।
और उसके बाद फिर डांस करने लगे।
डांस पता नहीं पहले रिकॉर्ड हुआ था बाद में हुआ था। हम ये सोच रहे थे कि इतना सब कुछ हो गया और फिर जो कपल्स और जो लोग डांस कर रहे थे आपस में वो किस मूड से डांस कर रहे होंगे, तो वी नेवर नो।
हाँ हाँ। हम्म। मेरे ख्याल से शायद पहले, शायद पहले वो, पर हाँ, क्योंकि वो हम देखते हैं अनुराग का भी फटा हुआ तहलका से और अरुण से, फिर वो तीनों डांस कर रहे हैं, विक्की और, और अंकिता की भी थोड़ी सी अनबन हुई, वो भी डांस कर रहे हैं, तो पता नहीं कैसे किया होगा।
हाँ पहले रिकॉर्डिंग हो गई हो। हम्म अरुण से, अंकिता का। हम्म अब अब हाँ हेड्स ऑफ पेशेंस आपका लेवल मान गए भाई।
अगर ये लड़ाई के बाद होया तो यार क्या बात है आप लोगों की, आप लोग सच में।
इवन अंकिता और विकी के केस में भी देखें, जिस तरह से ऐश्वर्या ने नील पे इल्ज़ाम लगाया कि भाई तुम्हारी वजह से हुआ है, विकी ने भी यही किया अंकिता के साथ कि तुम क्योंकि मुझे इस तरह से ट्रीट करते हो या मुझे इस पोजीशन पे ले आती हो कि मुझे इस तरह से बिहेव करना पड़ता है, तुम नहीं समझती, इस वजह से मैं बुरा लगता हूँ।
मुझे पता नहीं विकी का बिहेवियर थोड़ा सा ऐसा लगा जैसे अंकिता ने बिग बॉस को बोला कि यार ये मुझे डिसरिस्पेक्ट कर रहा है, आप इसको स्टैंड लें और कुछ बोलें, उसने तो नहीं बोला ना,
हाँ। नहीं यार, दिख दिख रहा था यार, वो बहुत सारी एग्जाम्पल्स हैं जिसमें दिखता है वो झड़कता है उसको, बहुत बुरी तरह से ट्रीट करता है अंकिता को।
वो करता है, लेकिन वही तो कह रहा हूँ, तो उसमें अंकिता की तो ऐसा कोई गलती नहीं है ना, जिस पे वो जिस तरीके से बिहेव कर रहा है कि मैं अब कुछ करूँगा ही नहीं और ये हो रहा है वो हो रहा है, उसके साथ जो उसका एटीट्यूड और ख़राब कर रहा है वो, तो मुझे लग रहा है कि ऐसा लग रहा है अंकिता ने बोला है कि भाई करें, वो उन्होंने खुद बोला है भाई तो उसके साथ करो, बोला यार जो भी अगर ऐसी चीज़ दिख रही है तो अब नहीं कहते, ख़त्म करो, उस पर भी लड़ाई कर रहे
हाँ। हम्म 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 नहीं नहीं। हाँ। हाँ। और फिर उस पर भी फिर अंकिता ने ही जाके मनाया कि भाई गले मिली उससे, बैक हग दिया, किस दी उसको कि भाई अब तुम जैसा बोलोगे वैसा होगा, जो भी कुछ बातचीत हुई।
हैं। हम्म। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो एट दी एंड हमेशा मैंने ये देखा है कि अंकिता ही फिर जो है ना वो झुकती है, विकी बहुत कम झुकता हुआ नज़र आता है मुझे। और जब भी देखा है तो या तो किसी की तरफ से डांट पड़ती है बिग बॉस की तरफ से, तब वो थोड़ा सा हल्का होता है, लेकिन जैसे अभी थोड़ा धीमा हुआ है, लेकिन उससे भी उम्मीद नहीं है, विकी अपने ओरिजिनल नेचर पे ही है, वो जाके फिर से ही अजीब सा उसके साथ ट्रीट करता ही रहेगा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। और ईशा के लिए सलमान भाई ने बोला कि आएगा आएगा, <laughs> ये मुझे समझ नहीं आता यार, यार नहीं सच तो नहीं होगा, इतना इतना नहीं हो सकता, वो तो उसकी ले रहे हैं सलमान भाई, सीधा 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 ले रहे हैं,
आएगा आएगा, मुझे लग रहा सच है, निगोशिएशन चल रही है यार, निकल आए सोचो तीसरा कोई ना भी हो और ना हो ना हो, सोचो ना हो, एक प्लांटेड बंदा है घर के अंदर दाखिल होते हुए, अच्छा एक बंदा अगर आ जाए प्लांटेड, एंटर हो गया थर्ड बंदा और वो कहे मैं तुम्हारा बॉयफ्रेंड और ईशा वही करे नहीं तुम मेरे बॉयफ्रेंड नहीं हो तुम कौन हो?
ये वैसे नहीं करेंगे, प्लांटेड कर नहीं सकते। हाँ। देखो अगर समर्थ को लाएँ ना तो पूरी वेरिफिकेशन और चीज़ों के साथ लाएँ, ऐसे नहीं कि उसने बोला होगा मैं बॉयफ्रेंड और भेज दिया होगा।
हाँ नहीं है बिल्कुल।
फिर तीसरा भी होगा तो वो ऐसे झूठ को बगैर वेरिफिकेशन के नहीं भेजेंगे।
मैं कह रहा हूँ कि तीसरे को एक प्लांटेड बंदा भेजा जाए।
नहीं भेज सकते, नहीं भेजेंगे, क्यों भेजेंगे वो जानबूझ के?
कुछ नहीं कर सकता भाई बिग बॉस है बाइस्ड है।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा ऐसा नहीं कर सकते यार, नहीं कर सकते, नहीं कर सकते।
सोचो जस्ट इमेजिन
वो फिर देखो ना, वो बात आती है कि फ्रॉड और वो सारी चीज़ें, डिफेमेशन वाली चीज़, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं अगर ऐसा करें।
बहुत गलत बात हो जाएगी उसके लिए। हाँ।
वैसे नहीं कर सकते ऑब्वियसली।
नहीं I was just thinking wild ऐसे ही मैं entertainment के लिए सोच रहा था।
हाँ कर रहे हैं तो अलग है, लेकिन कर नहीं करेंगे नहीं।
लेकिन मेरे ख्याल से इतना नहीं घिर सकते बिग बॉस वाले एक लड़की का आपने वैसे ही इतना हम्म
वो खुद अपना मजाक बनाएंगे अगर ऐसी चीज़ होती है ना, वो मजाक अगर नहीं है तो नहीं है।
हाँ।
लेकिन ये है कि फिर भी मुझे समझ नहीं आता कि यार ये चीज़ पता नहीं अब तो तीन हफ्ते होने वाले हैं, दो हफ्ते करने में होने वाले हैं कि पुरानी हो गई यार वो ईशा समर्थ वाला जब शुरू में आया तो दो दिन में, दो दिन नहीं उसी दिन एक्सेप्ट भी कर लिया था कि नहीं है, लेकिन अभी तक उसको घसीटे भी जा रहे हैं, खींचे जा रहे हैं, उसका मजाक उन लोगों का तीनों का बना के ना कि नहीं अभी भी है, अभी भी रिलेशन स्टेटस क्या है।
हम्म। हम्म।
तो मुझे समझते बहुत ड्रैग हुई यार आगे चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें हैं।
हाँ।
आप समझ के उस पर बात कर लो जो हिलता रहता है उस पर बात कर लो, लेकिन वही रिलेशन वाली चीज़ पूरी कि अभिषेक और वो अब क्या रिलेशन स्टेटस है, अब आएगा, अब कौन होगा, तीसरा होगा, बहुत
हाँ। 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 वैसे हाँ मुझे भी ये लगा कि बहुत चीज़ ये ये इस वीकेंड के बारे में ये पूछने की या बताने की ज़रूरत ही नहीं थी।
मतलब आपने कर ली, हो गई।
एक मूव ऑन हो चुके हैं खानजादी अभिषेक का एक अलग लफड़ा चल रहा है यहाँ पर समर्थ और ईशा का अपना एक अलग दुनिया शुरू हो चुकी है वो लोग अपने एक अलग गेम में आ चुके हैं तो ये मेरे ख्याल से आप सही कह रहे हैं कि बनता नहीं था इस चीज़ का आना।
हम्म। हम्म। मतलब बहुत सारी चीज़ें मुझे पूरा ही में ही लगा। एक तो ये ईशा समर्थ वाला और अभिषेक वाला ये पूरा ड्रैग हो रहा है इसको ज़बरदस्ती, ऐश्वर्या वाला भी था, मुझे लगा था कि बहुत ज़्यादा ही वो लाइफ लेसन्स कह लें वन वन उस ना इस चीज़ पे रिलेशनशिप वन वन दिया गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
ठीक है समझा दिया, पर उनकी पर्सनल एक लाइफ है, हर चीज़ है जो दिख रहा है समझा दो, लेकिन कि किस तरीके से बिहेव करो आप, इसके साथ ऐसा नहीं करो भाई, वो जैसे भी करे हस्बैंड वाइफ है वो मेरे ख्याल से तो इतना नहीं करना चाहिए था जितना उसको ड्रैग किया गया, पूरी चीज़ों को खींचा गया है, तो मेरे ख्याल से ज़्यादा हो गया था।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ क्योंकि अगर देखा जाए तो जिनको ज़्यादा बताने की ज़रूरत थी मनारा को जैसे ज़्यादा ज़रूरत थी लेकिन उसको एक मीडियम एक फुटेज दे के उसको समझा दिया गया।
हम्म। हम्म।
मुनव्वर को भी आज गाइडेंस मिली कि भाई आप जो जो हर जगह जाके मना रहे होते हो ना सबको वो मनाना छोड़ दो।
हम्म। हम्म।
कोई माने तो ठीक है नहीं माने बाहर में जाए।
हम्म।
तो मुनव्वर के लिए भी लेसन था मुझे लग रहा है अंकिता के लिए था।
मतलब जितने अंकिता वाला जो सीन हुआ था ऑब्वियसली वो हर किसी के कर रहा होता है, वो ऑब्वियसली किसी का बुरा नहीं चाहता, तो वो जिसको भी कर रहा होता है, जिसके पास भी जाता है, खानजादी को समझाता है, मनारा को समझाता है, अंकिता को समझाता है, विकी भाई का कुछ होता है, अभिषेक को समझाता है, समर्थ को समझाता है, हर किसी के साथ ही कर रहा होता है।
मुनव्वर और अंकिता वाला सीन था। हम्म। हम्म। हाँ खानजादी को भी समझाता था। अभिषेक के साथ बैठा हुआ होता है। सना के साथ बात हो रही होती है।
हाँ तो ये वाला चक्कर उसका है, तो वही बोला कि भाई छोड़ दो अब जिस सबको अपने हाल पे।
हम्म। हम्म। हाँ। बाकी यार ये एक बड़ा ही इंकशाफ हुआ है तहलका खेज इंकशाफ तहलका के ग्रुप से ही कि अनुराग ने आज बोला कि मैं बता दूं कॉल वाली बात बता दूं कॉल वाली बात और फिर ये साथ बात सामने आती है कि अरुण ने किसी के थ्रू या ख़ुद से अनुराग को कॉल की थी और कहा था कि हम मचा देंगे, हम तहलका मचा देंगे, कुछ भी कर लेंगे।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन अनुराग का कहना है कि इसने कहा था कि तहलका भी आ रहा है तो हम तहलका की लेंगे या तहलका के साथ कुछ करेंगे।
हम्म। हम्म।
जब जबकि अरुण का कहना है कि भाई मैंने तो ऐसी कोई बात नहीं की, मैं तो कहा था कि तहलका मचाएंगे।
हम्म।
तो ये
अब पहला तो यही है कि यार जब वो पूरी विक्की और नील वाली कॉन्वर्सेशन हुई थी तो सबसे पूछा गया था, तो अभिषेक ने बोला कि हाँ मैंने किया था, विक्की और नील ने बोला हाँ हमने, अंकिता और ऐश्वर्या ने बोला कि हाँ, बाकियों ने हाथ नहीं उठाया था कि भाई नहीं हमारे कोई रूल को नहीं तोड़ा है, नहीं कॉन्ट्रैक्ट को हमने ब्रीच किया है।
कॉन्ट्रैक्ट वाली बात हुई थी, हाथ नहीं उठाया था। हम्म। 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 हाँ।
तो ये वाला चक्कर है। अब ऑब्वियसली इस चीज़ पे बात मेरे ख्याल से तो होगी कि यार अगर आपने उस वक्त क्यों नहीं बताया, ऑनेस्टली बताया, हाँ नहीं बताया, हाँ तो वो चीज़ एटलीस्ट अगर उस वक्त ही बता देते कि भाई कि नहीं की है लेकिन सिर्फ ये बात हुई, जैसे अभी बताया ना उसने क्या बात हुई, वो ही बोल देता।
उनको छोड़ा किस लिए गया था कि उन्होंने ऑनेस्टली बताया था, हाथ उठाया था। इन्होंने ऑनेस्टी नहीं दिखाई, मतलब अगर कॉल किए तो तो फिर तो एक्शन लेना चाहिए बिग बॉस वालों को। हम्म। हाँ। हाँ।
अब ऑब्वियसली इस पर कोई ना कोई एक्शन कुछ तो होगा, शायद छोड़ ही दें।
हम्म।
दूसरा मुझे याद था यार पूरे अभी मेरे ख्याल से weekend ka vaar कंप्लीट नहीं हुआ, इसकी भी मुझे कोई वो नहीं है कि यार फ्राइडे को weekend ka vaar होता था, अभी सैटरडे को आया, अब संडे को दूसरा आएगा तो संडे वाला फिर कहाँ जाएगा पता नहीं।
हम्म। मुझे लग रहा है मंडे को हाफ weekend ka vaar और फिर एक डे हो जाएगा।
नहीं weekend ka vaar तो अभी कल आ जाएगा ना संडे को, वो तो आज आ जाएगा, ठीक है।
हम्म। क्योंकि फ्राइडे का अजीब सीन है, संडे को तो अभी अरबाज को आना है।
फ्राइडे वाला तो हाँ नहीं तो ये कब पहले कंप्लीट होगा ना, अभी तो नॉमिनेशन नहीं हुई है, नॉमिनेशन होनी है जो भी होता है।
मे बी जो अब संडे वाला है उसमें अरबाज और उनके एपिसोड से पहले।
नहीं नहीं पहले पहले सलमान भाई का पूरा होगा ना,
हाँ वही कह रहा हूँ, वो वो एपिसोड कंप्लीट होगा और उसको एक पार्ट फिर यहाँ पे होगा।
पता नहीं हो सकता शायद अरबाज और सोहेल वाला शायद ना हो, वो ऑडियंस को भी पता होगा शायद, कि अगर पता है तो बताएं।
हम्म। हाँ।
नॉमिनेशन का सुनने में आया है कि दिवाली की वजह से कोई नॉमिनेशन नहीं हुई, इसका मतलब है अगले हफ्ते
नहीं हुई है, अच्छी बात है, good for all the contestants. दो तो दो जाएंगे तो दो की एंट्री होगी ना, जो आपने जिक्र भी किया था कि तहलका की वाइफ आ रही है और
पता नहीं यार, वो तो हवा में आई हवा में छुड़ गई। अगर वो आ रही होती तो फिर तो आ जाते, लेकिन वो इतनी लंबी इतनी दूर की कोई कैसे छोड़ेगा।
हम्म।
मेरे ख्याल से वो हवा में ही बात है, वो शायद नहीं आए।
पता नहीं। हम्म हम्म।
लेकिन ये है कि नवेद की किस्मत अच्छी है, सना की भी किस्मत अच्छी है, हर बार जब होते हैं बच जाते हैं।
अरुण भाई भी बच गए हैं, अब वो बंदर से लेंगे बदला।
नवेद पहली बार नॉमिनेट हुआ था तो बच गया, नॉमिनेशन नहीं हुई। इस बार हुआ तो नॉमिनेशन नहीं हुई, उसको हर बार करो नॉमिनेशन ही नहीं होगी।
हाँ। किस्मत अच्छी है।
सलमान भाई कहेंगे छोड़ो जाने दो,
हाँ छोड़ो यार, मासूम सा बंदा है बेचारा, ये कहाँ इसको नॉमिनेट कर रहे हो।
तो ये तो है।
तो जाते जाते फिर जो है वो उन्होंने फिर एक गेम भी खेली है और टीम जोया और टीम टाइगर, इसमें अलग अलग एक्टिविटी करवाई गई। उनको कहा गया कि भाई किसी का फेस ऑफ था, जैसे समर्थ का और अनुराग का, ये स्वैग किस में ज़्यादा है, समर्थ को सबसे ज़्यादा वोट्स मिले वो जीत गया। अनुराग के तो वैसे ही सबकी लोगों की जली हुई थी और सलमान भाई की भी जली हुई थी, उन्होंने कोई इनको वोट नहीं मिले। इसी तरह मनारा और ईशा का हुआ, मनारा ने फिर जो है वो अपना हार्ट से और खानजादी और हाँ, क्योंकि घर वाले जो है ना वो ज़ाहिर सी बात है अभी थोड़े कट के हैं, मनारा से तो वोट नहीं मिले, ईशा जीती इसलिए।
हाँ, मनारा और ईशा का इक्वल इक्वल ही था थोड़ा, लेकिन ये है कि समर्थ और अभिषेक का जो था, हाँ हाँ, लेकिन ये कि समर्थ और अनुराग का था वो वन साइडेड था पूरा, क्योंकि ऑब्वियसली जो टैलेंट समर्थ ने दिखाया वो, वो गाल नहीं, वो घोड़ा बन जाता है भाई, वो ऐसे ऐसे आता है ना, वो घोड़ा बनता है।
हम्म। समर्थ ने दिखाया गाली लाने का। उसको एक और भी चैलेंज मिला कि भैया सीधे खड़े होकर दिखाओ एक मिनट तक।
तो वो भी इसने कोशिश की, लेकिन वो घोड़े वाला टैलेंट भाई वाह कमाल है यार, समझ कहाँ से सीखा तुमने यार।
वाह वाह वाह।
तो ये वाला था।
हाँ।
बाकी हमें ये भी देखा यार, वो जो मुनव्वर वाली पूरी बात होती है, जैसे समर्थ का मैसेज पे आता है पेरेंट का, तो वो उसको कंफर्ट करने जाता है, वो रोने लगता है, तो वो अच्छी बात है यार।
हम्म। हम्म।
वो बंदा वाहिद था जो उठ के गया, उसने उसको किया।
हम्म। हाँ मैं तो एक्सपेक्ट करता शायद ईशा जाएगी, ईशा को जाना चाहिए था, लेकिन मुनव्वर टाइमली गया उसके पास।
हम्म हाँ, तो वो अच्छी चीज़ है यार।
हाँ।
मतलब वही बातें जो हम पहले भी हर एपिसोड में तकरीबन कर रहे होते हैं कि वो बंदे की कोई ऐसी चीज़ है नहीं जो बुराई हम बोलें कि है।
हम्म हाँ।
दूसरा ये कि अब मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि यार एक चीज़ जो कि इशू है जिसको रेस करना चाहिए, वो ये कि तहलका ने जो क्वेश्चन पानी में फेंके, क्योंकि ऑब्वियसली प्रॉपर्टी को डैमेज किया है बिग बॉस की, तो उसकी बात होनी चाहिए, तहलका की एक क्लास तो बनती है।
हम्म। बनती है यार।
दूसरा ये कि हमने भी ये देखा है कि तहलका और अभिषेक को बोला कि भाई जाके जिम भी पहन लो, उनका होने वाला है टाइगर्स डैन के अंदर होने वाला है उनका।
<laughs> क्योंकि टाइगर का एक वो खोला है ना, रूम खोला है। हम्म।
मैं कहता ना वो यार अरुण किसका मैंने बोला था उसकी फाइट होनी चाहिए, तहलका की या किसी की बोली थी मैंने कि यार वो बिग बॉस अखाड़ा होना चाहिए था उसका नाम, बोला था ना।
अच्छा। हाँ पता नहीं बोला होगा।
तो वो बिग बॉस अखाड़ा की मेरी विश पूरी हो गई, बिग बॉस का आ गया है टाइगर्स डैन, इसके अंदर होगी अब फाइट, अब पता चलेगा।
हाँ। फिजिकल तो नहीं होनी, कुछ लफ्ज़ों की वार ही होंगे, क्योंकि बिग बॉस वाले लफ्ज़ों से ही करवा रहे होते हैं जो कुछ करवा रहे होते हैं, एक दूसरे को अटैक करवा रहे होते हैं, तो शायद यही होगा।
तो वो देखना है इसमें क्या होता है।
हाँ।
और खानजादी की भी क्लास होती है, हमने प्रोमो में देख ली है,
बिल्कुल, सलमान भाई बहुत गुस्से में थे क्योंकि उसे पता नहीं होता कब चुप रहना है और कब बोलना है।
मना रहा था एक फिर फड्डा हुआ है।
हाँ।
और ये है कि देखते हैं और क्या क्या होता है, होगा तो कुछ ऑब्वियसली तहलका खरीदी, लेकिन ये है कि एक्साइटेड है।
हम्म। तो दोस्तों ये था हमारा आज का एपिसोड, उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। हमारा यूट्यूब चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। Bye bye.